अलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने वीव वाई 33S Android में आप जो है ड्रॉ एम टू प्ले म्यूजिक सेटिंग को आपने यूज कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह ड्रॉ एम टू प्ले म्यूजिक सेटिंग कैसे काम करती है आ पर आपको यह option मिल जाएगा shortcut and accessibility इसे आपको select करना है अब इसके आगले page मां आपको यह option मिलेगा smart motion इसे आपको select करना है अब इसके आगले page मां आपको यह option मिलेगा smart wake इसे आपको select करना है इसके आगले page मां आपको नीचे यह option मिल जाएगा draw M to play music इस option के ठीक सामने आपक यह बटन दे रखा है इस बटन को आपको टैप करना है तो यह बटन आपका जो है न ब्लू किलर में इस तरीके से अन हो जाएगा अब यह ड्रॉ एम टू प्ले म्यूजिक सेटिंग जो आन होने के बाद कैसे काम करती यह मैं आपको बता देता हूं देखें दोस्तों जब भी आपके mobile phone की screen off होगी न इस तरीके से तो यहाँ पर जो है आपको off screen पे alphabet का M letter आपको ड्रॉ करना है इस तरीके से इससे क्या होगा आपके mobile phone में जो music का या song का जो page होगा आपके phone में वो आपका direct सामने open हो जाएगा तो इस setting जो है ऐसे काम करती है आपकी draw M to play music setting ठीक है अब मैं आपको ने यह भी बतायता हूं दोस्तों यहाँ पर जो है मैंने जब M letter यहाँ पर draw किया तो मेरा music का या song का page open क्यों नहीं हुआ क्योंकि मेरे mobile phone में कोई भी music या song मेरे phone में नहीं है तो इसी वज़े से मेरा music का या song का page open नहीं हुआ तो इस setting जो आपका इस तरीके से क पीज में सबसे उपर यह search icon को option select करना है और यहाँ पर आपको search bar में type करना है draw तो आपको आपको सारे option नीचे की side में show हो जाएंगे यहाँ पर आपको yellow option भी मिल जाएगा draw M to play music इसे आपको select करना है इससे क्या होगा आपका mobile phone आपको directly setting में लेकर आ जाएगा और इस setting को highlight कर करेगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंड़ने का आपके mobile phone में